नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, मैं कीर्ति और आप देख रहे हैं LIVE10NEWS. विपक्षी गठबंधन इंडिया के साथ जेडीयू की कथित नाखुशी के बीच बिहार में बीजेपी के एक प्रमुख सहयोगी दल राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के नेता और केंद्रीय मंत्री पशुपति कुमार पारस ने शनिवार को दावा किया कि राज्य में सत्तारूढ़ गठबंधन का टूटना शत प्रतिशत तय है। पशुपति पारस ने कहा कि अयोध्या के राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के लिए अच्छी खबर है, यानी कि उन्होंने एनडीए के लिए, पशुपति पारस ने एनडीए के लिए अच्छी खबर आएगी इसका संकेत दिया है। राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के नेता पशुपति पारस ने कहा कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद अध्यक्ष यानी लालू प्रसाद के बीच मतभेद गहरे हो गए हैं, यानी कि इन लोगों के बीच नीतीश और लालू प्रसाद के बीच जो मतभेद थे वो और गहराते जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनका गठबंधन टूटना सौ फीसदी तय है। खरमास यानी कि हिंदू मान्यता में अशुभ माना जाने वाला समय समाप्त हो गया है। 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान राम की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। एक शुभ अवधि शुरू हो गई है और जो भी होगा वो बीजेपी नेतृत्व वाले एनडीए के लिए अच्छा होगा। पशुपति पारस ने कहा कि बिहार समेत पूरा देश राम मंदिर को लेकर उत्साह में डूबा हुआ है और विपक्ष के लिए चुनाव में कोई संभावनाएं नहीं है। जेडीयू, आरजेडी, कांग्रेस, वाम गठबंधन को मजबूत माना जाता है, तो पशुपति पारस ने कहा कि इन्हें लोकसभा चुनाव में हार की जो हार है उसका सामना करना पड़ेगा लोकसभा चुनाव में। उन्होंने दावा किया है कि इंडिया गठबंधन जल्द ही टूट जाएगा। बिहार में लोकसभा चुनाव को लेकर इंडिया गठबंधन में शी, जो सीट शेयरिंग है उस पर अभी तक कुछ भी फाइनल नहीं हुआ है। इस बीच घटक दलों के बीच में टकरार की भी अटकलें लगाई जा रही हैं। हालांकि डेप्यूटी सीएम तेजस्वी यादव ने इसे सिरे से खारिज करते हुए कहा कि सरकार में सब कुछ ठीक है। उन्होंने ये बात सीएम नीतीश कुमार के साथ मुलाकात के बाद कही और उन्होंने कहा कि अगर वो सीएम से मिल रहे हैं क्योंकि कामकाज के लिए मिलना जरूरी होता है, यानी कि जो भी कामकाज होते हैं राजनीतिक मायने में उसके लिए मिलना, आमना सामना होना बेहद जरूरी है। दरअसल पशुपति पारस का ये कहने की कोशिश कर रहे थे कि इस मुलाकात को किसी और नजरिए से ना देखा जाए। अब राजनीति में क्या होता है, नीतीश लालू की जो मतभेद है वो गहरा होगा या कम हो जाता है गहरा, ये तो देखने वाली बात होगी। जो भी होगा आप तक लेकर जरूर पहुंचेंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा।